दुनिया बहुत तेज़ी से तरक्की कर रही है। जितनी तरक्की इंसान ने पिछले 3000 सालों में नहीं की, उससे ज़्यादा तरक्की उसने पिछले 30 सालों में की है। इंटरनेट की मदद से जानकारी आज दूर दूर तक पहुँच रही है। अगर हर रोज़ हम अखबारों में नए आइडिया और नई खोज के बारे में पढ़ते हैं, मार्केट में हर तीसरे महीने एक नए फीचर वाला फ़ोन आता है। क्या आपने कभी सोचा कि लोगों को इतने सारे आविष्कार करने के ideas कहाँ से आते हैं? क्या आपको पता है कि किस तरह से दुनिया के महान वैज्ञानिकों के दिमाग में उनके आविष्कार करने का आइडिया आया था? यह वीडियो इन्हीं सवालों का जवाब देगी कि हमारे अंदर नए ideas किस तरह पैदा होते हैं। इस वीडियो की मदद से आप अपनी सोच को बेहतर बनाना और नए ideas पैदा करना सीख पाएंगे। नमस्कार, मैं Aniel K Kumar imprint NLP master life coach आज आपके साथ जुड़ा हूं। दोस्तों दोस्तों आज मैं आपके पास एक बहुत ही बेहतरीन book की समरी लेके आया हूं जो Steven Johnson एक अमेरिकी विज्ञान के लेखक के द्वारा लिखी हुई है। किताब का नाम है where the good ideas come from, नए खोज करने का तरीका। नई खोज के बारे में सीखने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहिए। विकास और नई सोच अक्सर एक दूसरे के साथ साथ चलते हैं। चार अरब वर्ष पहले कार्बन हर चीज में पाया जाने लगा, या यूं कह लीजिए कि कार्बन की मदद से ही हर चीज बनने लगी। लेकिन ऐसा नहीं कि इन कणों ने अचानक से खुद को व्यवस्थित करके सूरजमुखी और गिलहरी जैसे जीवित चीजें बना ली। पहले कार्बन को मॉलिक्यूल बनना पड़ा, उस मॉलिक्यूल से कुछ पॉलीमर बने जिनसे प्रोटीन बना, उस प्रोटीन से सेल बने और उस सेल से प्राचीन जीव वह बहुत सी छोटी चीजें बनी। हर कदम पर उन्होंने कई नई रचनाएं की, फिर कहीं जाकर कार्बन सूरजमुखी बन पाया। इसी तरह ईबे 1950 में नहीं बनाया जा सकता था। सबसे पहले किसी ने कंप्यूटर का आविष्कार किया, फिर किसी ने कंप्यूटरों को एक साथ जोड़ने का तरीका खोजा, फिर वर्ल्ड वाइड वेब बनाया गया। अंत में एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया गया जहां पर ऑनलाइन पैसे दिए जा सके। उसके बाद जाकर ईबे बन पाया। अगर यूट्यूब 1990 में आया होता तो वो सफल नहीं हो पाता, क्योंकि उस समय न तो तेज इंटरनेट था और न ही वो सॉफ्टवेयर था जिससे नए वीडियोस देखे जा सके। इसलिए आसान शब्दों में ये कहें, अगर परिस्थितियां अनुकूल नहीं है तो बड़े काम सफल नहीं हो सकते। इस तरह से कोई भी चीज अचानक से नहीं बन जाती, बल्कि उसको बनने के पीछे बहुत सी चीजों का हाथ होता है। वो चीजें जो आपस में आकर जुड़ती हैं, तब कहीं जाकर एक नई खोज हो पाती है। दुनिया को बदलने वाली सोच कभी अचानक से पैदा नहीं होती, बल्कि वो समय के साथ धीरे धीरे पैदा होती है। अगर हम नई खोज की दुनिया को देखें तो लगता है कि वो उन खोजों को करने वाले वैज्ञानिकों के दिमाग में उसका आइडिया अचानक से आ गया था, लेकिन असल में ऐसा नहीं होता। किसी खोज को करने में या किसी नई चीज को बनाने में समय लगता है। डार्विन का कहना था जब वो माल्थस की जनसंख्या विकास के बारे में पढ़ रहे थे, तभी उनके दिमाग में नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत का ख्याल आया। लेकिन उनकी नोटबुक से ये पता चलता है कि पहले भी कई बार उन्होंने कुछ ऐसा ही सोचा था। इससे ये पता चलता है कि नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत उन्हें समय के साथ धीरे-धीरे समझ आया था। कुछ इसी तरह वर्ल्ड वाइड वेब भी बना। बचपन में टिम बर्नर्स ली ने विक्टोरिया के समय एक किताब पढ़ी, उसमें उन्हें पोर्टल ऑफ इंफॉर्मेशन का जिक्र मिला, जिसे पढ़कर वे काफी प्रभावित हुए। इसके कुछ 10 साल बाद वो स्विस CERN लैब में एक कंसल्टेंट की तरह काम करने लगे। वहां पर उन्होंने किसी भी सूचना को इकट्ठा करना और आपस में उन्हें एक नेटवर्क से जोड़ने का काम शुरू किया। कुछ 10 सालों बाद CERN ने उन्हें एक प्रोजेक्ट पर काम करने की इजाजत दी। फिर जाकर कहीं ऐसा नेटवर्क बन पाया जिससे हाइपर टेक्स्ट लिंक की मदद से अलग-अलग कंप्यूटरों को जोड़ा जा सकता था। बर्नर ली की कई सालों की मेहनत के बाद वर्ल्ड वाइड वेब बन पाया। प्लेटफॉर्म हमें नई खोज करने की सुविधाएं देते हैं। करीब 2 दशक पहले इकोलॉजिस्ट ये समझ गए थे कि प्रकृति के जीव दूसरे जीवों के रहने के लिए स्थान बनाता है, वो एक दूसरे का फायदा करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर जब कोई जीव मर जाता है तो कुछ कीड़े उसे खाकर न सिर्फ प्रकृति को साफ करते हैं बल्कि वो उस मरे हुए जानवर को खाद में बदल देते हैं, जिससे वहां पर नए पौधे और पेड़ उग पाते हैं। हमारी प्रकृति एक प्लेटफॉर्म है जिस पर बहुत से जानवर और पौधे रहते हैं और एक दूसरे के फायदे के लिए काम करते हैं। इसी तरह के बहुत से दूसरे प्लेटफॉर्म भी मौजूद हैं जिसमें लोग एक दूसरे को फायदा पहुंचाते हैं। प्लेटफॉर्म की मदद से हमें नई खोज करने में आसानी होती है। जीपीएस एक ऐसे ही प्लेटफॉर्म का एग्जाम्पल है। पहले जीपीएस सिर्फ सेना के इस्तेमाल करने के लिए बनाया गया था, लेकिन अब जीपीएस ट्रैकर का इस्तेमाल मैप्स, एडवर्टाइजिंग जैसी नई चीजों में इस्तेमाल किया जा रहा है। जीपीएस प्लेटफॉर्म की मदद से आज नई नई technology का विकास हो पा रहा है, जिससे कंपनियों के साथ साथ ग्राहकों का भी फायदा हो रहा है। एक प्लेटफॉर्म कई और प्लेटफॉर्म का आधार बनाती है जो अनगिनत आविष्कार को जन्म देता है। ट्विटर की कहानी भी ऐसी ही है। सबसे पहले इंटरनेट नाम का एक प्लेटफॉर्म है जहां बहुत से लोग जानकारियां बांटते थे। इस प्लेटफॉर्म के आधार पर ट्विटर बना, जहां पर लोग अपनी हर रोज की जिंदगी की खबरें लोगों के साथ बांटने लगे। आज ट्विटर खुद एक प्लेटफॉर्म बन गया है और अब बहुत से लोग हैं जो ट्विटर पर दूसरे प्लेटफॉर्म बना रहे हैं। नई सोच और विकास को फैलने के लिए एक नेटवर्क का होना जरूरी है। कार्बन हर जीवित चीज में पाया जाता है क्योंकि वो दूसरे कीड़ों से काफी आसानी से जुड़ जाता है और प्रोटीन जैसे कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल बना देता है। बिना कार्बन के शायद धरती पर जीवन संभव नहीं हो पाता। कहने का मतलब यह है कि नई सोच और नए आविष्कार के लिए दूसरों से कनेक्शन बनाना बहुत जरूरी होता है। जब इंसान ने शहर और कस्बे बनाना शुरू किया तो वो अपनी सोच और आविष्कार को ज्यादा लोगों तक पहुंचा पाए। अगर ऐसे ही कनेक्शन नहीं बने होते तो इंसान के साथ उसकी नई खोजें भी खत्म हो जाती। इसलिए अपनी सोच को दूसरों तक पहुंचाने के लिए एक अच्छा कनेक्शन होना जरूरी है। फोर मॉलिक्यूलर बायोलॉजी लैब में वैज्ञानिकों ने अपनी खोज को और अच्छे तरीके से समझने के लिए अपने हर आइडिया का रिकॉर्ड करना शुरू किया। वो दूसरे लोगों के साथ बैठकर अपने काम के बारे में बात करते थे। ऐसे ही किसी मीटिंग में एक वैज्ञानिक के दिमाग में माइक्रोस्कोप का आइडिया आया, जो कि आज हर लैब का जरूरी हिस्सा बन चुका है। रिसर्च में यह भी पता लगा है कि क्रिएटिव लोगों का सोशल नेटवर्क है और वे कई लोगों से मिलते जुलते हैं, इसलिए उन्हें अलग-अलग चीजों से संबंधित नए ideas के बारे में पता लगता है। हालांकि इंटरनेट लोगों को एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म देता है जिसकी मदद से लोग अपनी सोच दूसरों तक आसानी से पहुंचा पाते हैं। किसी नई खोज के लिए प्रतियोगिता के साथ दूसरों का सहयोग भी जरूरी है। इन्वेंटर और एंटरप्रेन्योर अक्सर नई खोज करते हैं, उसकी मदद से पैसे कमाते हैं। इस तरह बहुत से लोगों को नई खोज करने की प्रेरणा मिलती है, लेकिन वो अपने इन आविष्कारों को पेटेंट लग जाने की वजह से लोग उनके आविष्कार में अपने हिसाब से बदलाव करके उसे बेहतर नहीं बना पाते, जिसकी वजह से तरक्की की रफ्तार कम हो जाती है। हमें नई खोज करने वालों को बढ़ावा देना चाहिए, उन्हें एक ऐसा माहौल देना चाहिए जिससे वे अपने ideas पर खुलकर काम कर सकें। पेटेंट या दूसरी चीजों की मदद से अपनी नई खोज को सिर्फ अपने तक रखने से हम कभी तेजी से विकास नहीं कर पाएंगे। हमें प्रतियोगिता के साथ साथ सहयोग की भी जरूरत है। ओरिजिन और स्पीसीज में डार्विन ने जितना जोर नेचुरल सिलेक्शन पर दिया है, उतना ही जोर इस बात पर भी दिया है कि जिंदा रहने के लिए प्रजातियों के बीच में सहयोग होना जरूरी है। नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत कहता है कि प्रकृति में वही जीव जिंदा रहते हैं जो ज्यादा ताकतवर होते हैं और खुद को मुश्किल हालातों में सुरक्षित रख पाते हैं। प्रतियोगिता का मतलब यह होता है कि जो ज्यादा काबिल है वही जीतेगा। अगर वे एक दूसरे के साथ मिलकर काम करना छोड़ देंगे तो वो जिंदा नहीं रह पाएंगे। जानवरों को जिंदा रहने के लिए पेड़ पौधों की और पेड़ पौधों को जिंदा रहने के लिए जानवरों की मदद की जरूरत हमेशा पड़ेगी। इसी तरह से नई खोज के लिए प्रतियोगिता के साथ साथ हमें एक दूसरे का सहयोग देना भी जरूरी है। नए आविष्कार के लिए अलग अलग विचारों के बीच कनेक्शन होना जरूरी है। नए आविष्कार करने के लिए हमें खुद को एक पानी जैसे माहौल में रखना होगा। नदी के बहते हुए पानी में हमेशा उथल पुथल होती रहती है। वो अपने रास्ते में आने वाली हर चीज को काट देती है और आगे बढ़ने का रास्ता खोज लेती है। लेकिन इतनी उथल पुथल के बाद भी पानी अपने मॉलिक्यूल का।
हाइड्रोजन बॉन्ड उसे जोड़कर रखता है, जिससे पानी हमेशा एक धारा में बहती है। पानी बहुत सी अलग अलग चीजों को अपने साथ लेकर चलती है और उनके बीच में कनेक्शन बनाती है। नई सोच के लिए हमें खुद को पानी की तरह के माहौल में रखना होगा, जहां हमें स्थिरता भी मिले और अस्थिरता भी। हमें एक ऐसा माहौल चाहिए जिसमें हमारे रास्ते में लगातार कुछ रुकावटें आती रहें और हमारे अंदर उथल पुथल मचती रहे। इसके साथ ही हमें एक धारा में बहना होगा और बहुत सी दूसरी चीजों के साथ कनेक्शन बनाना होगा, ताकि हम आसानी से किसी समस्या का समाधान खोज सकें। कभी-कभी दिमाग में एकाएक ऐसे विचार आते हैं जो कि एक नई खोज को करने में हमारी मदद करते हैं। एग्जाम्पल के लिए सपने। सपने एक ऐसी जगह है जहां अलग-अलग विचार एक दूसरे से मिलते हैं। मनोवैज्ञानिकों ने इस बात की पुष्टि की है, जब हम किसी समस्या से परेशान होकर सोते हैं तो सपने उसे सुलझाने में मदद करते हैं। सदियों पहले एक जर्मन केमिस्ट केकुले ने एक सपना देखा था। उस सपने में एक सांप अपनी पूंछ को काट रहा था। इस सपने के बाद में केकुले समझ पाए कि बेंजीन मॉलिक्यूल में कार्बन रिंग का आकार लेता है। ऐसा लगता है क्रिएटिविटी और गड़बड़ी एक दूसरे के साथ ही जुड़ी हैं। जो व्यक्ति जितना ज्यादा परेशानी का सामना करता है वह उतना ही अच्छे समाधान निकाल पाता है और उतना ही क्रिएटिव भी कहलाता है। जानकारियों को बांटकर नई खोज को बढ़ावा दिया जा सकता है। जब अलग-अलग कल्चर के लोग एक साथ मिलकर अपनी जानकारी और अपने ज्ञान को एक दूसरे के साथ बांटते हैं तो उन्हें अलग तरह से सोचने का मौका मिलता है। 1920 के दशक में कई कलाकार, लेखक और कवि एक साथ मिले थे। वे एक दूसरे के साथ अपना ज्ञान बांटते थे। इस वजह से अलग-अलग तरह के ideas दूसरों तक पहुंचते थे, जिससे नई सोच को बढ़ावा मिलता था। चार्ल्स डार्विन और बेंजामिन फ्रैंकलिन ने एक साथ कई प्रोजेक्ट्स पर काम किया था। उनका एक प्रोजेक्ट कुछ ही दिनों के लिए चलता था, पर उससे सीखी गई चीजें वे हमेशा याद रहती थी। एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए नई सोच और प्रेरणा की चाबी एक अच्छा नेटवर्क है। यह उन्हें नई चीजें सीखने का मौका देता है। ऐसे नेटवर्क का सबसे बड़ा एग्जाम्पल इंटरनेट है। यहाँ न सिर्फ हमें अच्छे ideas मिलते हैं, बल्कि दूसरे लोगों से मिलने का मौका भी मिलता है। कभी-कभी हमारी गलतियां ही एक महान खोज को जन्म देती हैं, चाहे वो जीवन के विकास में हो या कोई नई खोज। गलतियां हर जगह होती हैं, लेकिन ये जरूरी नहीं कि गलतियां हमेशा बुरी हों। एग्जाम्पल के लिए हम जीन्स को लेते हैं। माता पिता का जीन्स बच्चों में पाया जाता है, जिसमें बच्चों के विकास की पूरी जानकारी होती है। अगर उन जीन्स में म्यूटेशन नहीं होता तो इवोल्यूशन कभी संभव नहीं होता। अगर जीन्स में बदलाव नहीं हुआ होता तो हाथी की सूंड या मोर की पंख कभी नहीं बने होते। म्यूटेशन जीवों को नई खूबियां देता है। हाँ, कई बार म्यूटेशन की वजह से बच्चों में कुछ खराबियां भी पैदा हो जाती हैं, लेकिन यही म्यूटेशन कई बार अच्छी चीजें बनाने में भी मदद करती है। इसी तरह अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज एक भूल की वजह थी। अगर वो गलती से अपने बैक्टीरिया सैंपल को मोल्ड से दूषित नहीं करते तो उन्हें ये नहीं पता चलता कि बैक्टीरिया कैसे मर रहे हैं और वो पेनिसिलिन की खोज कभी नहीं कर पाते। गलतियां ही हमारे पुराने तरीके को छोड़ने और नए तरीके अपनाने के लिए मजबूर करती हैं। पुराने ideas में कुछ बदलाव करके नए ideas किए जा सकते हैं। इवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट एक्सपेक्टेशन शब्द का इस्तेमाल उस खूबी को दिखाने के लिए करते हैं जो पहले तो किसी दूसरे के लिए विकसित हुई थी, पर अंत में किसी और काम के लिए इस्तेमाल होने लगी। जैसे जीवों की पंख का विकास शरीर के तापमान को काबू करने के लिए हुआ था, लेकिन आज वो पक्षियों को उड़ने में मदद करता है। पुराने ideas में कुछ बदलाव करके उनका इस्तेमाल हम नई चीजों को बनाने में कर सकते हैं। टिम बर्नर्स ली ने इंटरनेट पढ़ने लिखने वाले लोगों के लिए बनाया था, लेकिन आज इसका इस्तेमाल शॉपिंग, सोशल नेटवर्क, पोर्नोग्राफी जैसी चीजों के लिए भी हो रहा है। गुटेनबर्ग ने अपनी मेटलर्जी की जानकारी का इस्तेमाल करके हजारों साल पुराने अंगूर का रस निकालने की तकनीक से दुनिया का पहला प्रिंटिंग प्रेस बना दिया था। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जहां किसी पुराने तरीके का इस्तेमाल करके नया आविष्कार किया गया। अगर आप उसमें बदलाव करने में कामयाब हो जाएं तो आप भी एक नया आविष्कार आसानी से कर सकते हैं। जब कहीं किसी भी महान खोज को पूरा करने में समय लगता है, समय के साथ धीरे-धीरे विचार बनते हैं और एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं, तब कहीं जाकर एक अच्छा आविष्कार होता है। नए आविष्कार और विकास के लिए लोगों के बीच में एक अच्छा संबंध होना चाहिए। कभी-कभी गलतियां भी नए आविष्कार को करने में मदद करती हैं। तो दोस्तों, इसी तरह आप भी अपने विचारों को लोगों के साथ कनेक्ट करके, पुराने प्लेटफॉर्म के साथ कनेक्ट करके कोई नया आविष्कार कर सकते हैं। मैंने ये बुक समरी आज आपके साथ शेयर की। उसका मकसद सिर्फ ये है कि यदि ये book अच्छी लगती है तो आप इस पूरी book को खरीद के पढ़ सकते हैं और अपने आप को और एक नए आविष्कार को जन्म दे सकते हैं, ताकि आप इस समाज के लिए, अपने स्टेट के लिए और इस ह्यूमैनिटी के लिए कुछ बेहतर कर पाएं। आज के वीडियो में इतना ही। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए उन लोगों तक जिनको आप प्रेरित करना चाहते हैं कुछ नया बनाने के लिए। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को दबा सकते हैं ऐसे ही लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे।